हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर Saksham Academy के इस ऑनलाइन सेशन में। और आज का जो यहाँ पर हमारा सॉल्यूशन रहने वाला है सेट नंबर 830 का, हम कंप्यूटर और रीजनिंग का पोर्शन सॉल्व करेंगे। पहला सवाल यहाँ पर हमसे पूछा गया था, एक ही डाटा को कई जगह पर सेव करना क्या कहलाता है। चार ऑप्शन थे आपके पास और हमसे पूछ रहा है एक ही डाटा को कई जगह पर सेव करना। तो ऑप्शन सी में आपको दिख रहा है रिडंडेंसी, ये आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। और बात करें इसे हिंदी में क्या पूछा जाता है हमसे, डाटा अतिरेक। तो हमसे सीधे सीधे ये सवाल पूछा जाता है और ऑप्शन में हमें डाटा अतिरेक देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रकार आपका ये भी आंसर हो जाएगा। रिडंडेंसी को ही यहाँ पर हिंदी में डाटा अतिरेक बोला जाता है। ऑप्शन ए में आपको दिख रहा है इंटरेक्शन, ये क्या हो जाता है हमारा, तत्काल डाटा का आदान प्रदान। तत्काल डाटा का आदान प्रदान क्या बताएंगे आप यहाँ पर, इंटरेक्शन हो जाता है। तो इस सवाल का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। 87 हमारे पास सॉफ्टवेयर बग को ठीक करने के लिए प्रयुक्त प्रोग्राम कहलाता है। चार ऑप्शन थे आपके पास, तो आपको ऑप्शन ए में दिख रहा है जो पैच होता है वो हमारा सॉफ्टवेयर बग को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। बात करें ऑप्शन बी में यूटिलिटी प्रोग्राम या यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या हो जाता है, तो आप बताएंगे जैसे हमारे एंटीवायरस जो आपकी वायरस से यहाँ पर सुरक्षा करते हैं। और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंदर हमारे कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर आ जाते हैं जो इंस्टॉलेशन और किसी ऐप इत्यादि का अनइंस्टॉल या प्रोग्राम को अनइंस्टॉल करने के लिए भी यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो इस सवाल का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। 88 हमारे पास समान प्रोटोकॉल वाले नेटवर्कों को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। चार ऑप्शन थे आपके पास, राउटर, ब्रिज, हब और मॉडम। तो समान नेट प्रोटोकॉल वाले नेटवर्क को जोड़ने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करेंगे आप, यहाँ पर ब्रिज का। ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। बात करें ऑप्शन ए की, तो राउटर क्या हो जाता है हमारा नेटवर्किंग उपकरण, जिससे हमारे कई नेटवर्क यहाँ पर जुड़े हुए होते हैं। ऑप्शन डी में आपको दिख रहा है मॉडम, तो मॉडम क्या करता है आप बताएंगे, डिजिटल को एनालॉग सिग्नल में यहाँ पर बदल देता है। तो इस सवाल का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। 89 आपके पास 8 बिटों को एक समूह को कहते हैं। चार ऑप्शन थे आपके पास, निबल, बाइट, किलोबाइट और बाइनरी। तो आप बताएंगे 8 बिट हमारे किस में हो जाते हैं, एक बाइट बराबर आप बताएंगे 8 बिट। वहीं निबल दिया है तो आप बताएंगे एक निबल में हमारे 4 बिट यहाँ पर हो जाते हैं। ऑप्शन सी में आपको दिख रहा है किलोबाइट यानी कि के बी, तो आप बताएंगे 1024 बाइट। तो इस प्रकार आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 90 आपके पास निम्नलिखित में से कौन सा एक पोर्टेबल डिवाइस नहीं है। आपको बताना था इनमें से कौन सा एक पोर्टेबल डिवाइस नहीं है। सबसे पहले बात करी जाए पोर्टेबल डिवाइस की, तो क्या होती है जिसे आप आसानी से अपने हाथ में या फिर अपने साथ आसानी से कैरी कर सकते हैं। चार ऑप्शन थे आपके पास, तो आपको ऑप्शन डी में दिख रहा है यहाँ पर डेस्कटॉप कंप्यूटर। डेस्कटॉप कंप्यूटर आपने घरों में देखा होगा, इतना बड़ा वो पहले कंप्यूटर होता है, फिर उसमें यहाँ पर कीबोर्ड, फिर यहाँ पर सीपीयू, या फिर यहाँ पर यूपीएस इत्यादि भी होते हैं, तो उसे आप आसानी से कैरी नहीं कर सकते। वहीं आपने देखा होगा इस सब आईपॉड, लैपटॉप इत्यादि आप आसानी से अपने किसी नॉर्मल बैग इत्यादि में रखकर यहाँ पर कैरी कर सकते हैं। तो ये सब हमारे पोर्टेबल डिवाइस के एग्जाम्पल हो जाते हैं। वहीं आपको ऑप्शन डी में दिख रहा है डेस्कटॉप कंप्यूटर, तो ये आपका यहाँ पर भिन्न हो जाएगा। भिन्न का मतलब यहाँ पर आप सीधे सीधे बताएंगे कि ये पोर्टेबल डिवाइस नहीं है। 91 है आपके पास, आप एक नदी के किनारे पीट करके खड़े हो, पानी में स्वतंत्र रूप से बहती हुई कोई वस्तु आपकी बाईं ओर से दाईं ओर जा रही है। यदि नदी पश्चिम से पूर्व की ओर बह रही है तो आपकी पीठ किस दिशा की ओर होगी? डायरेक्शन वाला सवाल है, आप बताएंगे। आपको यहाँ पर नदी की दिशा दी हुई है, नदी कैसे बह रही है? पश्चिम से पूर्व, तो इस साइड से इस साइड आपकी नदी हो जाएगी, क्योंकि दिशा में आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इधर आपका उत्तर, यह दक्षिण, ये पूर्व और ये पश्चिम हो जाता है। नदी बह रही है इधर से इधर, पश्चिम से पूर्व, इस प्रकार आप बताएंगे। फिर आपको कह रहा है कि आप एक नदी के किनारे पीट करके खड़े हो, अब आप यहाँ पर खड़े हो जाएंगे, तभी वो नदी के किनारे आप पीट करके खड़े हो जाएंगे। आपको यहाँ पर साथ साथ एक शर्त ये दी गई है कि पानी में कोई वस्तु बह रही है और वो आपके बाएं से दाएं तरफ बह रही है, तो जब आप इधर पे मुंह करके खड़े हो जाएंगे उत्तर दिशा की तरफ, तो पीठ हो जाएगी आपकी नदी की तरफ, और वो वस्तु बाएं से इस मनुष्य के या आपके बाएं से दाएं, तो यहाँ से यहाँ वस्तु बह रही है, तो जब आप उत्तर को देखेंगे तो आपका बाएं इधर हो जाएगा और दाएं इधर हो जाएगा। अब आपसे यहाँ पर पूछा गया है आपकी पीठ किस दिशा की ओर होगी। बस आपको यहाँ पर ये डायग्राम बना देना है, आप किसी भी सवाल का यहाँ पर जवाब दे देंगे। आपसे पूछा गया है पीठ किस दिशा की ओर होगी। जब आप ऊपर को देख रहे हैं उत्तर की तरफ आपका मुंह हो जाएगा, तो आप सीधे सीधे बताएंगे आपकी पीठ नीचे दक्षिण की तरफ हो जाएगी, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। 92 आपके पास तीन घड़ियां क्रमशः 18 मिनट, 24 मिनट तथा 32 मिनट पर बजती हैं। यदि तीनों घड़ियां सुबह 8 बजे एक साथ बजती हैं तो वह पुनः किस समय पर एक साथ बजेंगी? आपको बोला गया है तीन घंटियां हैं हमारे पास और वो सुबह 8 बजे बज रही हैं सर्वप्रथम। अब उसके बाद वो पूछ रहा है एक साथ कब बजेंगी दोबारा। सबसे पहले वो 8 बजे उन्होंने बजा दी और अब इसके बाद एक साथ कब बजेंगी, क्योंकि उनका टाइमिंग बजने का अलग अलग दिया गया है। इस प्रकार के सवालों में आपको करना क्या है, जो घंटियों का आपको समय दिया हुआ है 18, 24 और 32, इनका आपको यहाँ पर एलसीएम ले लेना है। तो 2 से आप यहाँ पर डिवाइड करेंगे। अब आपको पता है ये 9 में 2 का भाग नहीं जाता, तो 9 सीधे सीधे उतर जाएगा। अब आपको दिख रहा है दोनों विषम संख्या है, यहाँ पर 4 है, तो आप डायरेक्ट 4 से भी भाग दे सकते हैं।
ये पूरा पूरा चार आपका यहाँ पर कट जाएगा। फिर आप तीन से देंगे एक और फिर तीन से, जिससे आपका ये वन हो जाएगा। तो जब आप इन नंबरों को गुणा करते हैं आपके पास आ जाता है टू एट एट, दो सौ अट्ठासी मिनट। आप दो सौ अट्ठासी मिनट को आप घंटे में बदलेंगे तो साठ से भाग दे देंगे, तो यह आ जाएगा आपका चार घंटे और फोर्टी एट मिनट। चार घंटे अड़तालीस मिनट आपके पास समय आ जाएगा। ये समय कौन सा है? आठ बजे के बाद चार घंटे अड़तालीस मिनट के बाद दोबारा ये तीनों घंटियां एक साथ बज जाएंगी। तो आठ में आप ये चार घंटे और अड़तालीस मिनट को जोड़ देंगे तो आपके पास आ जाएगा बारह घंटे अड़तालीस मिनट। ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। 93 आपके पास स्थान बी की स्थिति स्थान ए के उत्तर में है और स्थान सी की स्थिति स्थान ए के पूर्व में है। ए से बी की दूरी पाँच किलोमीटर तथा ए से सी की दूरी बारह किलोमीटर है, तो स्थान बी की स्थान सी से न्यूनतम दूरी क्या होगी? आपको कहा गया है स्थान बी की स्थिति स्थान ए के उत्तर में। सबसे पहले आप ए मान लेंगे, यह है स्थान ए, और स्थान ए के उत्तर में यहाँ पर है कोई बी। फिर आपको कह रहा है स्थान सी की स्थिति स्थान ए के पूर्व में, यह है स्थान ए और इसके पूर्व में यहाँ पर हो जाएगा सी। फिर आपको कह रहा है ए से बी की दूरी पाँच किलोमीटर, ए से बी की दूरी, ये दूरी है पाँच किलोमीटर और ए से सी की दूरी बारह किलोमीटर है, ये दूरी भी आपको यहाँ पर दी गई है। तो स्थान बी की स्थान सी से न्यूनतम दूरी क्या होगी? इस प्रकार ये दूरी हमें बतानी थी। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है समकोण त्रिभुज हमारा यहाँ पर बन रहा है, तो पाइथागोरस प्रमेय यहाँ पर लग जाएगी। तो आप बताएंगे बी सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। आप सीधे सीधे बताएंगे यहाँ पर ये इस वाली भुजा का स्क्वायर किसके बराबर होगा, इस वाली भुजा के स्क्वायर प्लस इस वाली भुजा के स्क्वायर के। तो जब आप करते हैं यह आ जाएगा आपका बी सी का स्क्वायर बराबर ए बी कितना है आपके पास पाँच, तो पाँच का स्क्वायर हो जाता है पच्चीस प्लस फिर बारह है, बारह का हो जाता है हमारे पास वन फोर फोर, यह आ जाएगा one sixty nine B C square. तो बी सी बराबर कितना हो जाएगा, स्क्वायर उधर जाके रूट बन जाता है, तो तेरह आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। बी सी कितना हो जाएगा हमारा तेरह, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। 94 आपके पास आठ बजकर पचास मिनट से बीस मिनट पहले बैठक स्थल पर पहुंचते हुए सतीश को मालूम हुआ कि वह चालीस मिनट देर से आने वाले व्यक्ति से तीस मिनट पहले आ गया, तो बैठक का सही समय क्या था? आपको कह रहा है आठ बजकर पचास मिनट से बीस मिनट पहले बैठक स्थल पर पहुंचते हुए सतीश, तो सतीश आप बताएंगे कब पहुंचा? सतीश पहुंचता है आठ बजकर पचास मिनट से बीस मिनट पहले। तो इस पचास मिनट से आप बीस मिनट पहले कितना बताएंगे? आठ बजकर तीस मिनट पे। आठ बजकर तीस मिनट पे तो सतीश यहाँ पर पहुंचा है। फिर सतीश को पता चला कि वह चालीस मिनट देर से आने वाले व्यक्ति से तीस मिनट पहले आ गया। ये जो सतीश है ये उस व्यक्ति से कितने मिनट पहले आ गया? तीस मिनट। तो वो व्यक्ति आप बताएंगे कितने बजे आया होगा? नौ बजे। ये आया कोई व्यक्ति जिसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है, वो व्यक्ति आया नौ बजे और साथ में आपको दिया है कि वह व्यक्ति चालीस मिनट देर से आया है। तो नौ बजे वो व्यक्ति आया तो चालीस मिनट देर से आया, तो यानी कि आप इस नौ से चालीस मिनट घटा देंगे तो आपको यहाँ पर बैठक का सही निर्धारित समय मिल जाएगा। तो नौ बजे से चालीस मिनट पहले आप कितना बताएंगे? आठ बज के बीस मिनट। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। बस जैसा जैसा आपको सवाल में कहा गया है आपको यहाँ पर वो वो नोट करना है। 95 आपके पास, यदि किसी माह का तीसरा दिन सोमवार है तो उसी माह का इक्कीसवीं तारीख से पांचवा दिन कौन सा होगा? आपको यहाँ पर दिया गया है किसी माह का तीसरा दिन सोमवार है, मंडे है, और आपको पूछा हुआ था 21 तारीख से पांचवा दिन उसी महीने का, तो 21 से पांचवा दिन कौन सा हो जाएगा हमारा? 21 प्लस 5 यानी कि 26वां दिन हमें बताना था कि कौन सा होगा। अब आपको यहाँ पर दिया गया है तीन को मंडे, अब आपको पता है तीन में जब आप सात जोड़ देंगे तो दस को दोबारा यहाँ पर मंडे आ जाता है, फिर सत्रह, फिर चौबीस, चौबीस तारीख को तो आपके पास यहाँ पर मंडे आ जाएगा। अब आपको निकालना कौन सा दिन था? छब्बीसवां। तो आप बताएंगे पच्चीस को मंगलवार और छब्बीस को बुधवार। ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। 96 आपके पास, यदि किसी भाषा में टूर को one two three four, clear को five six seven eight, spare को इस प्रकार लिखा जाता है तो ये जो वर्ड दिया हुआ है उसमें कोड किस प्रकार आप बताएंगे। तो बेसिक सा सवाल है, जैसे जैसा आपको यहाँ पर वर्ड दिया हुआ है उसके आगे उसके अंक सीधे सीधे कोड के तौर पर लिखे गए हैं। तो आप जब यहाँ पर करते हैं आपको दिख रहा है एस, एस का कोड आप क्या बताएंगे? ये नाइन। वहीं फिर आपको दिख रहा है सी, सी आपको क्लियर में दिख रहा है तो सी का कोड सबसे पहला वर्ड नाइन फाइव। फिर आपको यू इसमें दिख रहा है, यू तीसरे नंबर पे है तो ये कोड आप यहाँ पर लिख देंगे तीन। फिर एल का कोड हो जाएगा हमारा छः, फिर zero one three four seven, तो nine five three six zero one three four seven. तो इस प्रकार ये आपका ऑप्शन डी सीधे सीधे आंसर हो जाएगा। 97 आपके पास, विराट हरेंद्र से लंबा है, हरेंद्र अरविंद से लंबा है, आलोक अशोक से लंबा है, अशोक विराट से लंबा है, तो सबसे छोटा कौन है? आपको कह रहा है जो विराट है वो हरेंद्र से लंबा है। यहाँ पर कोई विराट है और वो हो जाएगा हमारा हरेंद्र से लंबा। फिर आपको कह रहा है हरेंद्र अरविंद से लंबा है, ये जो हरेंद्र है वो अरविंद से, जो जैसा बड़ा होगा आप उसके ऊपर लिखते जाएंगे। फिर आपको कह रहा है आलोक अशोक से लंबा है, आलोक जो है अशोक से लंबा है। फिर आपको यहाँ पर कह रहा है अशोक विराट से लंबा है, आलोक जो है वो अशोक से लंबा है और ये जो अशोक है वो विराट से लंबा है। तो आप सीधे यहाँ पर लिख देंगे इन दोनों को उठा के विराट के यहाँ पर ऊपर पे आलोक अशोक, इस प्रकार आपके पांचों व्यक्ति बैठ जाएंगे। फिर आपसे पूछा गया है तो सबसे छोटा कौन है, आप सीधे बताएंगे सबसे छोटा हो जाएगा आपका अरविंद, ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। 98 है आपके पास, बच्चों की एक पंक्ति में नीता का क्रम बाएं से 15वां है, यदि वह चार स्थान दाएं सरक जाती है तो दाएं सिरे से आठवें क्रम पर हो जाती है। पंक्ति में कुल कितने बच्चे हैं? आपको बोला गया है नीता का स्थान है बाएं से, इधर से इस प्रकार गिना जाएगा तो नीता जो है वो 15वें स्थान पर है। फिर कह रहा है यदि वह चार स्थान दाएं खिसक जाती है तो चार स्थान दाएं, 1 2 3 4, दाएं खिसकने के बाद दाएं सिरे से आठवें क्रम पर हो जाती है। जब वह चार स्थान अपना दाएं तरफ जा लेती है, 1 2 3 4, तो ये जो क्रम है ये दाएं तरफ से देखा जाए तो आठवां क्रम है। तो आपसे पूछा गया है पंक्ति में कुल बच्चे, तो आपको सीधे सीधे दिख रहा है यहाँ तक है आपके 15 बच्चे और यहाँ तक है आपके 8 बच्चे। तो 15 और 8 को जब आप जोड़ेंगे तो आपके पास 23 आ जाता है। फिर आप बताएंगे 24, 25, 26, आपको इन तीनों को भी यहाँ पर जोड़ना है। तो इस प्रकार कुल कितने बच्चे हो जाएंगे, 26 बच्चे। ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। 99 आपके पास एक सुबह एक व्यक्ति ने यात्रा करते हुए सूर्य को अपनी दाईं ओर उगते हुए देखा, वह थोड़ा चलकर दाएं मुड़ जाता है, तो अब उसकी परछाई उसके किस ओर होगी? आपको कह रहा है सुबह एक व्यक्ति ने यात्रा करते हुए सूर्य को अपनी दाईं ओर देखा। सूर्य आता है हमारा पूरब दिशा से, इस प्रकार ये सूर्य आ रहा है और व्यक्ति इधर को जा रहा होगा, तभी उसने अपनी दाईं ओर सूर्य को यहाँ पर देखा है। फिर कह रहा है वह थोड़ा चलकर दाएं मुड़ जाता है। जब वो व्यक्ति इधर चल रहा है तो वो इधर की तरफ दाएं मुड़ जाता है। तो अब उसकी यहाँ पर परछाई पूछी हुई है कि उसके किस ओर वो परछाई होगी। तो आप सीधे बताएंगे सूर्य इधर से पड़ रहा है, परछाई हो जाएगी हमारी इधर को। अब जब वो इधर दिख गया तो अब परछाई जब इधर को जा रही होगी, क्योंकि सूर्य तो यहीं से चमक रहा है, तो सीधे सीधे आप बताएंगे परछाई कहाँ हो जाएगी, उसके पीछे। ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 100 है, तीन संख्याओं में से दूसरी संख्या पहली संख्या की दुगनी तथा तीसरी की तिगुनी है। यदि तीनों संख्याओं का औसत 44 है तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? आपको दिया गया है तीन संख्याएं ए बी सी, और आपको कह रहा है कि जो दूसरी संख्या है वो पहली की दुगनी है।
जो ये बी है वो पहले की दुगनी है। इस प्रकार आपकी यहाँ पर इक्वेशन बनेगी। और तीसरी से तिगुनी है, यानी कि यही बी की बात कर रहा है, यही बी जो है वो तीसरी से तीन गुना है। इस प्रकार आपकी यहाँ पर दो इक्वेशन बन जाएंगी। और आपको कह रहा है यदि तीनों संख्याओं का औसत चवालीस है तो औसत कैसे निकलेगा, इन तीनों का योग डिवाइड बाय थ्री, और ये आपको औसत दिया हुआ है। इस प्रकार आप औसत निकालते हैं। जब ये थ्री इधर चला जाएगा तो आप बताएंगे A plus B plus C बराबर वन थ्री टू, ये तीन की आप फोर्टी फोर के साथ गुणा कर देंगे। अब आपको पूछा हुआ है सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। आपको सीधे सीधे दिख रहा है जो बी होगा वो ए का डबल है, तो बी ए से बड़ा है। फिर आपको दिख रहा है बी जो है वो सी का तीन गुना है, तो यहाँ पर भी बी बड़ा है, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी, आप बताएंगे बी। तो अब आपको बी का मान यहाँ पर निकालना है, तो ए को भी आप बी की फॉर्म में चेंज करेंगे और सी को भी आप बी के रूप में यहाँ पर चेंज करेंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको दिख रहा है बी बराबर टू ए, तो ये टू जो ए के साथ गुणा में है बराबर के इधर जाके बी के अपॉन में आ जाएगा, तो आप लिखेंगे ए बराबर बी अपॉन टू। वैसे ही आपको दिख रहा है बी बराबर थ्री सी, तो ये जो थ्री है वो बराबर के इधर जाके बी के नीचे आ जाएगा, तो आप बताएंगे सी बराबर बी अपॉन थ्री। बस आपको यहाँ पर दिया हुआ है ए बी सी किसके बराबर हो जाएगा हमारा 132 के। क्यों हो जाएगा, क्योंकि हमें तीनों संख्याओं का औसत दिया हुआ था। औसत कैसे होता है, तीनों का योग बटे जितनी उच्च संख्याएं कितनी है आप बताएंगे तीन, वो हो जाता है हमारा औसत। और हमें यहाँ पर सवाल में औसत दिया हुआ है 44, तो ये तीन उधर जाके 132 हो जाएगा। अब आप बी को बी रहने देंगे, ए को आप बी अपॉन टू कर देंगे और सी को कितना कर देंगे बी अपॉन थ्री, और ये हो जाएगा हमारा 132 के बराबर। अब आपको सिंपल यहाँ पर एलसीएम ले लेना है, छः आपका एलसीएम आ जाएगा, three B plus six B plus two B बराबर वन थ्री टू। अब आपको दिख रहा है बी बी बी, तीनों में बी है तो तीनों आपस में जुड़ जाएंगे, छः और दो आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह बी, और ये सिक्स यहाँ पर एक सौ बत्तीस के साथ गुणा में चला जाएगा, तो आपका आ जाएगा ग्यारह बी बराबर छः गुणा वन थ्री टू। तो बी बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह बी के साथ गुणा में बराबर के इधर जाके भाग में चला जाएगा, तो अब ग्यारह से आप इसे काटेंगे, बारह बार ये कट जाएगा, तो छः गुणा बारह वो आपकी बी की वैल्यू आ जाएगी, तो आप बताएंगे सेवेंटी टू, बी बराबर सेवेंटी टू आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। बी क्या है आप बताएंगे सबसे बड़ी संख्या, वो आपको कहाँ से मिली, इस वाले यहाँ पर इक्वेशन से, जो कि हमें सवाल में दी हुई थी कि जो बी है वो ए का डबल है, जो बी है वो सी का तीन गुना है। तो इस प्रकार आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का सॉल्यूशन। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।